आप देखिए यह विडियो, माया ट्यूटर पर मुफ्त कूपन कोड साइट पर बैनर में दिया गया है, अभी पंजी करन करें, फ्री में ओनलाइन क्लास लें हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं, प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाएं लगाकर जीवन यापन करते हैं, लेकिन जब कॉविड आया तो वे क्लास नहीं ले सके, इतने सारे महान शिक्षन अप्र पर बैरोजगार बहुत कम दर के आगमन के साथ कई ने अपने छात्रों को खो दिया है, वेब साइट को बड़ी रकम में नहीं बनाया जा सका, लेकिन इस प्रकार के होम ट्यूशन का उप्योग शिक्षक माया ट्यूटर्स डॉट कॉम पर बहुत कम मासिक दर पर कक्षाएं लेने के लिए कर सकते हैं, य साथ ही अब आप जूम एप और गूगल मीट के जरिये लाइव क्लासेज ले सकते हैं, यह सब माया वेब पोर्टल के जरिये बड़ी आसानी से किया जा सकता है, आपके छात्रों के अलावा अन्यदूर के छात्र इस पोर्टल के माध्यम से आपको धून सकते हैं, उन्हें अपना छात्र बनाएं और कक्षाई लें, एक और विशेशता यह है कि आपको बहुत सारे च्यूशन छात्र मिलते हैं, इस युग में जहां शिक्षा एक व्यवसाई बन गया है, यह साबित करके कि शिक्षा केवल एक व्यवसाई नहीं है, अपने कौशल को साबित करें, बहतर आए प्राप्त करें, अधिक जानने के लिए यह वीडियो दे, नियमित ट्यूशन शिक्षकों के लिए महस 250 रुपे प्रतिमाह में ओनलाइन ट्यूशन लेने के लिए एक वेब पोर्टल तयार है, रोबोटिक्स कक्षाओं के माध्यम से आए अर्जित करें, अगर आप सिर्फ एक बार क्लास लेते हैं, तो आपको बाद में क्लास नहीं लेनी पड़ेगी, बिना किसी की मदद के अभी देमो आजमाएं। ओनलाइन ट्यूशन क्लास लेने के लिए आपको एक वेब साइट बनानी होगी, यह बहुत महेंगा है, लेकिन सामान शिक्षक इस वेब साइट के माध्यम से बहुत ही कम लागत में ट्यूशन ले सकते हैं। प्रोबोटिक्स क्लास क्या है? प्रोबोटिक्स कक्षाएं एक वेब पोर्टल की मदद से आयोजित की जाने वाली कक्षाएं हैं, जो एक बार ली गई ट्यूशन कक्षाओं की डिजिटल फाइलों का उप्योग करती हैं. वेब पोर्टल पर डैनिक कक्षाओं के विडियो और नोट्स की सूची बनाएं इनका उपयोग बाद में बिना कक्षाओं लिए छात्रों को ट्यूशन कक्षाओं देने के लिए किया जा सकता है शिक्षकों को बाद में ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं है अधिक जानकारी के लिए ये कैसे काम करता है देखें माया वेब पोर्टल पर मैं किन विशयों की ट्यूशन ले सकता हूँ स्कूल पाथ्यक्रम, कॉलेज पाथ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, करनाटक संगीत, संगीत वाद्ययंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पीएस्सी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाशा अध्ययन, आप लेखानकन, मनो विज्ञान, दर्शन यह सब विश्चय जैसे सभी विश्चयों में कक्षाएं ले सकते हैं शिक्षक छात्रों से फीज कैसे लेते हैं? फीज सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पैमेंट वॉलेट क्यू आर कोड प्रदर्शित करने के विकल्प हैं क्या मुझे माया ट्यूटर को छात्र शुल्क में से कोई कमीशन देना होगा? नहीं, इस वेब पोर्टल का उपीओग करने के लिए शिक्षकों से केवल किराया लिया जाता है यह लिया जाता है माया पोर्टल के माध्यम से ओनलाइन ट्यूशन सुविधा की दर क्या है माया बहुत कम मास से किराया लेती है अधिक जानकारी के लिए मूल्य देखें क्या मुझे भुगदान करने से पहले डेमो मिल सकता है जी हाँ बिलकुल आपको साथ दिन का डेमो मिलेगा शिक्षकों के लिए डेमो प्राप्त करने के लिए क्या करें यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो डेमो उपलब्ध होगा डेमो कितने दिनों में उपलब्ध होगा यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं यदि आप एक छात्र के रूप में पंजी करन करते हैं, तो आप इस पोर्टल पर पढ़ाने में सक्षम नहीं होंगे. शिक्षक का पंजी करन कैसे करें? डेमो कैसे प्रापत करें? अगर आप शिक्षक हैं तो यहां शिक्षक के रूप में पंजी करन करें. पहले इस form को भरेन, नियम और शर्थे स्वीकार करें रजिस्टर पर क्लेक करें अपने मेल पर जाने के बाद माया ट्यूटर सक्रियन मेल खोलें सक्रियल लिंक पर क्लेक करें मेंबर लॉगिन का चैन करने के बाद अपना मेल आईडी और पासवर्ड दर्ज करें और फिर लॉगिन करें यह आँ, गूगल के साथ लॉगिन चुने देमो अब तैयार है अपनी प्रोफाइल संपादित करें यह विडियो देखें अपना पार्थ्यक्रम और मॉड्यूल बनाएं डेमो के बाद माया वेब पोर्टल का उपयोग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है? ख्रिप्या यह कीमत देखें इस पोर्टल पर कितने पार्थ आक्रम सूची बद किये जाशाखते हैं? पाठ्यक्रम असीमित के रूप में सूची बद किया जा सकता है इस पोर्टल में कितने छात्रों को जोड़ा जा सकता है आप असीमित छात्रों को जोड़ सकते है क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है आप यूट्यूब लाइव विडियो लिंक को सूची बद करके लाइव क्लास ले सकते हैं अभी रजिस्टर करें और अधेग जानकारी के लिए डेमो आजमाएं पार्थ्यक्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है? एक बार शिक्षक बंजीकृत हो जाने के बाद पार्थ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं? पीडियेफ कैसे सूची बद करें और लाइव क्लास कैसे लें? इस पर हर जगह विडियो होंगे आईए इन विडियो को देखें और पार्थ्यक्रम की सूची बनाएं मैं एक छात्र हूँ, क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्ख देना होगा? नहीं, यह छात्रों के लिए सौ प्रतिशत मुफ्त है, छात्र शिक्षक और पाठ्यक्रम पा सकते हैं, लेकिन ट्यूशन फीज सीधे शिक्षकों को देनी होगी मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पाठ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूँ? पाठ्यक्रम का नाम शिक्षन विशए संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें यहां अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें स्थान दर्ज करें और खोजें अब आप चयनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं. यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्यस्थानों के नामों से खोजें. वर्तमान शिक्षकों का वेब पोर्टल खोलें. अब आप इस शिक्षक का संपर्ख पता. WhatsApp नमबर और पाठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं यहां आप सीधे शिक्षकों के WhatsApp पर चैट कर सकते हैं या शिक्षक यहां मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रही हैं तो आपको पंजी करन या लॉग इन करने की आवश्यक्ता है। एक रजिस्टर क्या है? लॉग इन क्या है? यदि आप इस वेब पोर्टल पर पहली बार जा रहे हैं, तो आपको पंजी करन करना होगा। यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहाँ एक छात्र के रूप में पंजी करन करना होगा। मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजी करन करें। यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं, तो आप इस पोर्टल पर अध्यान नहीं कर पाएंगे। सबसे पहले, छात्रों को यहां पंजी करन करना होगा, इन सभी फॉर्म को भरें, आपके मेल पर जाने के बाद, माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोलें, एक्टिवेट लिंक पर क्लिक करें, रजिस्टर अब पूरा हो गया है, अब आप अपनी मेल आईडी और पास्वर् कर लॉग इन कर सकते हैं, चयान करें, मेंब पहुझ, अपनी मेल आईडी और पास्वर्ट से लॉग इन करें, या गूगल के साथ लॉग इन का चयान करें, उन विशयों और शिक्षकों को खोजें जिनकी आपको आवश्यक्ता है, इसके लिए यहां खोजें, इनकी मेल बान कर वी एंडी को खोजें, ऑे connectivity मेल आवश्यक्ता करें, यहांए। पास्वर्म मेल्लिघकों केरिए। आपकों के सबस्वें और शिक्ता हैं, अयान खोज़ मेल आवाली मेलल्स, प Court अवर्चिछ, झाल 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 झाल